गांव में रामू नामक एक छोटे से बच्चे की कहानी है। रामू बहुत ही जिज्ञासु था। वह हर चीज में रोचकता देखने की कोशिश करता था। एक दिन रामू ने गांव के पास एक जंगल में जाने का निर्णय किया। जंगल में बहुत सुंदर प्राकृतिक दृश्य थे। वह देखने लगा कि कितनी विविधता है प्रकृति में।
रामू ने एक झरने के पास एक सुनहरी रेतीली मछली देखी। वह मछली बहुत खुश नजर आ रही थी। रामू ने मछली से पूछा, तुम इतनी खुश क्यों हो? मछली ने उत्साहपूर्वक कहा, क्योंकि मैं अपनी खुशियों को दूसरों के साथ साझा करना चाहती हूं। रामू ने विचार किया और समझा कि खुशी बांटने से और बढ़ती है। वह गांव वापस आया और अपने दोस्तों के साथ खुशियां बांटने लगा।